तो देख सकते हो कि मेरा यहाँ पर चार-पांच नंबर अल्यडी लिंक्ट है एंड एक-दो जीमेल आईडी भी लिंक्ट है तो वह सारा यहाँ पर लिस्ट दिख रहा है तो इसमें से एक नंबर जो है मैं आपको डिलीट करके दिखाता हूँ हाई गाईस स्वाध करता हूँ आपको फिर से एक ब्राइन वीडियो में तो आज के इस वीडियो में आप जानने वाले हैं आपने अपने अपने परसनल मोबाइल नमबर डाल रखा है और आप नहीं चाहते कि कोई भी दूसरा जो है आपके नंबर को देखे या फिर उसका मिस्यूस करें तो ऐसे में जो है आप अपने नंबर को डिलीट कर सकते हैं कैसे करना है क्या करना है सब कुछ इस वीडियो म देखते हैं और समझते हैं पूरे प्रोसेस को step-by-step तो सबसे पहले आपको अबने ऊस Facebook अकॉंट पर आ जाना है जहां से आपको अपने नंबर को डिलीट करना है तो देखो मैं जो है यहां पर अपने ऊ स फेसबूक अकॉंट को यहां पर मैंने आपन कर लिया है उसके आजाओ and यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा personal information का जैसे आप इसके अंदर में आएंगे तो यहाँ पर आपको एक और option मिलेगा contact information का ठीक इसके अंदर आजाओ and जैसे यह आप इसके अंदर आएंगे तो जो भी number आपका डाला हुआ होगा आपके facebook account पे जो भी आपके facebook account से number link होगा या फिर email id लिंक होगा वो सारा जो है यहाँ पर शो होने लग जाएगा तो देख सकते हो कि मेरा यहाँ पर चार-पांच नंबर अल्यडे लिंक्ट है और एक-दो gmail id भी लिंक्ट है तो वो सारा यहाँ पर list दिख रहा है तो इसमें से एक number जो है मैं उसको चेक कर दो ठीक है उसके बाद क्या करना है रिमूव नंबर पर क्लिक कर दो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो उसके बाद आपको जो है अपना password डालना होगा ठीक है आपको यह confirm करना होगा कि यह आप ही का account है आप किसी दूसरे का account में छेडशार नहीं कर रहे हैं तो simply से आप अपना password डाल देना Facebook का password जैसे ही आप अपना Facebook का password डालेंगे उसके बाद जो है remove phone का एक option आजाएगा जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपका यह number delete हो जाएगा और देख सकते हो कि मेरा भी जो number यहाँ पे successfully delete हो गया है जिसको मैं delete कर करके guys आप भी बड़ी आसानी से आपने किसी भी number को जो है delete कर सकते हैं अपने Facebook account से ठीक है तो I hope कि इस वीडियो में आपको सब कुछ detail में समझ माया होगा और सारे process को आपने समझ लिया होगा अच्छे से अगर इसकी बात भी आपके मन में कोई doubt है suggestion है तो यह नीचे comment कर द subscribe करके bell icon भी दबा देना और हां guys यहां पर दो वीडियो का link में दे रहा हूं जाओ उस पर click करो and enjoy करो